तीन हज़ार छः सौ तीस रुपये आपको मंथली ई एम आई आ जाएगी गाइस। और इसकी जो डाउन पेमेंट आने वाली है मात्र आठ हज़ार सात सौ इक्कीस रुपये आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी इस बाइक को ले जाने के लिए। Hello guys, welcome back to another video. और देख सकते हैं हमारे सामने प्रेजेंट है Honda S P one twenty five जो न्यू वेरिएंट है। और ये जो बाइक है ब्लैक एंड रेड की कॉम्बिनेशन के साथ में आपको देखने के लिए मिल जा रही है विद लिथियम ट्वेंटी परसेंट के साथ में जो इंजन आ रही है वो बाइक आपको यहाँ पे अवेलेबल देखने के लिए मिल रही है। तो आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं और इस बाइक को परचेस कर सकते हैं। फिलहाल आज हम लोग बात करने वाले हैं कि इस बाइक को जो अगर ख़रीदना चाहते हैं आप लोग तो इसकी जो मंथली ई एम आई है, डाउन पेमेंट है, वो क्या आने वाली है और कितने साल के लिए आप लोन करवा सकते हैं। जो मंथली ई एम आई आने वाली है, कितने साल तक की आपको जो ऑफर मिल रही है यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो वो सब हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। फिलहाल जो है मैं इस बाइक के बारे में आपको कुछ थोड़ा सा बता देता हूँ। फीचर्स जो हैं इसके दिए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी जो हेडलाइट है आपको एल ई डी में देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे जब इसकी की को ऑन करते हैं तो देख सकते हैं कि फुल्ली एल ई डी का सेटअप आपको देखने के लिए मिल जाता है। इंडिकेटर आपको कुछ इस तरीके की देखने के लिए मिल जाती है। वाइज़र आपको ब्लैक में देखने के लिए मिल जाता है, ट्रांसपेरेंट में दिया गया है। यहाँ पे होंडा की ब्रांडिंग, बाकी स्टिकर ग्राफिक्स आप लोग देख सकते हैं कि रेड एंड सिल्वर में आपको ग्राफिक्स देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे होंडा की ब्रांडिंग आपको देखने के लिए मिल जाती है। इस साइड में फ्यूल टैंक पे देख सकते हैं कि स्टिकर ग्राफिक्स आपको ग्रे एंड रेड में आपको सॉरी सिल्वर एंड रेड में आपको देखने के लिए मिल जा रही है। यहाँ पे S P one twenty five की ब्रांडिंग, यहाँ पे सिल्वर एंड रेड की आपको स्टिकर ग्राफिक्स देखने के लिए मिल जाती है। रियर टेल लाइट की लुक आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके की देखने के लिए मिल जाती है। रियर में जो टायर दिया गया है उसकी कटिंग आप लोग देख सकते हैं, कुछ अलग लुक में आपको कटिंग देखने के लिए मिल जा रही है जो काफ़ी अच्छी लग रही है कटिंग। और ये जो ऑफ रोडिंग में थोड़ी सी अच्छी रहेगी, ये जो ग्रिपिंग दी गई है काफ़ी अच्छी दी गई है। यहाँ पे टायर सेक्शन में आपको दिखा दूँ कि इसकी जो टायर साइज़ है वो है सौ अस्सी अट्ठारह की आपको टायर देखने के लिए मिल जाती है। और इसका जो ड्रम दिया गया है एक सौ तीस एम एम का आपको ड्रम देखने के लिए मिल जाता है रियर में। फ्रंट टायर की बात कर ले तो मैं आपको दिखा दूँ कि और यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी जो कटिंग है कुछ इस तरीके की आपको देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे जो टायर सेक्शन है देख सकते हैं कि अस्सी सौ अस्सी सौ अठारह की आपको टायर देखने के लिए मिल जाता है। काफ़ी बड़ी में लिखी हुई है तो इसलिए मुझे दिक्कत हो रही है थोड़ी। यहाँ पे देख सकते हैं कि अस्सी सौ अठारह की आपको टायर दी गई है। दो सौ चालीस एम एम का आपको डिस्क प्लेट देखने के लिए मिल जाता है। बाकी जो इसकी इंस्ट्रूमेंट दी गई है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है कुछ इस तरीके की आपको फ्यूल का इधर देखने के लिए मिल जाता है। स्पीडोमीटर, टाइमर, न्यूट्रल मतलब गियर के लिए यहाँ पे बताने वाली है कितने नंबर पे आपकी गाड़ी चल रही है, किलोमीटर ऊपर देखने के लिए मिल जाता है। इंडिकेटर इस साइड में और इस साइड में यहाँ पे पासिंग के लिए देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे न्यूट्रल के लिए हाई आर पी एम का ऊपर का आपको इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे फ़िलहाल इसे स्टार्ट करके देखते हैं कि इसकी जो एग्जॉस्ट की साउंड है वो कैसी आ रही है।
यहाँ पे काफ़ी स्मूथ साउंड इसकी आ रही है गाइस। और यहाँ पे इसे हम लोग बंद करते हैं। बाकी यहाँ पे मिरर देख सकते हैं, कुछ इस तरीके की आपको कटिंग में मिरर देखने के लिए मिल जाती है। रियर साइड से कुछ इस तरीके का लुक आपको देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे अगर इसकी बात कर ले इंजन की, तो इसमें एक सौ तेईस पॉइंट नाइन चार सी सी की इंजन दी गई है। और इसकी जो मैक्स पावर है ten point eight P S का मैक्स पावर दिया गया है, जो seven thousand five hundred पे पावर जनरेट करता है। और इसकी जो मैक्स टॉर्क दी गई है ten point nine N M आपका टॉर्क देखने के लिए मिल जाता है, जो six thousand R P M पे पावर को जनरेट करता है। इसकी जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है ये साढ़े ग्यारह लीटर की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिल जाएगी। ग्राउंड क्लियरेंस इसका एक सौ साठ एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। इसकी जो टोटल वेट है एक सौ सोलह के जी की आपको टोटल वेट इस बाइक में देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे इसकी जो देख सकते हैं कि जो एक्सेसरीज़ है काफ़ी जो सब चीज़ लगी हुई है यहाँ पे फिट है एक्सेसरीज। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो कवर है वो लगा हुआ आपको मिल रहा है, गार्ड यहाँ पे लगा हुआ है, इंजन गार्ड लगा हुआ है, लेग गार्ड लगा हुआ है, इंजन गार्ड लगा हुआ है। यहाँ पे बाकी जो सारी गार्ड वगैरह सब कुछ लगी हुई है एक्सेसरीज, कोई एक्सेसरीज बाहर से लगवाने की ज़रूरत नहीं है आप लोग को। फिलहाल यहाँ पे बात कर लेते हैं इसकी जो प्राइस है, इसकी ऑन रोड प्राइस है एक लाख चार हज़ार इक्कीस रुपये इसकी ऑन रोड प्राइस है। और इसकी जो डाउन पेमेंट आने वाली है मात्र आठ हज़ार सात सौ इक्कीस रुपये आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी इस बाइक को ले जाने के लिए। और मंथली ई एम आई की अगर बात कर लूँ तो अगर बारह महीने के लिए आप इस बाइक को लोन करवाते हैं तो उसकी जो ई एम आई आने वाली है नौ हज़ार साठ रुपये आपको मंथली ई एम आई आने वाली है। और वहीं पे अगर इस बाइक को अगर आप अट्ठारह महीने के लिए लोन करवाते हैं तो उसकी जो ई एम आई है छः हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये आपको उसकी मंथली ई एम आई आ जाएगी अट्ठारह महीने के लिए। और अगर आप इस बाइक को चौबीस महीने के लिए लोन करवाते हैं तो चार हज़ार नौ सौ छिहत्तर रुपये आपको मंथली ई एम आई आ जाएगी। और वहीं पे अगर इस बाइक को आप तीस महीने के लिए लोन करवाते हैं तो उसकी जो ई एम आई आ जाएगी चार हज़ार एक सौ छियासठ रुपये आपको उसकी मंथली ई एम आई आ जाएगी। और अगर आप इस बाइक को लास्ट ऑफ़र जो है छत्तीस महीने के लिए है तो वो अगर आप करवाते हैं तीन साल के लिए तो उसकी जो मंथली ई एम आई आएगी तीन हज़ार छः सौ तीस रुपये आपको मंथली ई एम आई आ जाएगी गाइस। और यहाँ पे आप लोग आ सकते हैं, यहाँ का जो एड्रेस है आपको डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा, तो यहाँ से आकर के इस बाइक को परचेस कर सकते हैं। बाकी अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो आप लोग को Contact Number दिया गया है, कॉन्टैक्ट्स के थ्रू बात कर सकते हैं। मनीष भैया का नंबर है डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग चाहें तो बात कर सकते हैं। तो यही थी गाइस आज की वीडियो। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को Like कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है इसी तरह के वीडियो देखने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।